Hello friend, electrician Guruji channel में आपका स्वागत है। मैं Pawan Kumar Verma आज आपके लिए लेके आया हूँ ओम का नियम। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे सभी फ्रेंड्स से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को लाइक करें। वे जो फ्रेंड्स वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओम का नियम। ओम का नियम जर्मनी वैज्ञानिक जी एस ओम ने दिया था, जिनका पूरा नाम जॉर्ज साइमन ओम है। इन्होंने ये नियम सन 1827 में दिया था। इस नियम में V I R के बीच में संबंध को दर्शाता है। V अर्थात वोल्टेज जिसे हम वोल्ट में नापते हैं, I अर्थात करंट जिसे हम एम्पियर में नापते हैं, और R अर्थात रेजिस्टेंस जिसे हम ओम में नापते हैं। इस फॉर्मूले के हिसाब से V equals to I into R होता है, जहाँ पे R हमारा नियत माना जाता है और वोल्टेज को जब हम बढ़ाते हैं तब धारा घटती है। इस नियम के अनुसार जब नियत ताप पर नियत भौतिक अवस्था में परिस्थिति में प्रतिरोध के सिरों पर उत्पन्न विभव उस प्रतिरोध के करंट के अनुक्रमानुपाती होता है। ओम के नियम के अनुसार करंट वोल्टेज के समानुपाती होता है। ओम के नियम के अनुसार जो धारा होती है वो प्रतिरोध के विलोम अनुपाती होती है, अर्थात जब हम वोल्ट को बढ़ाएंगे तो धारा घटेगी। यहाँ पर प्रतिरोध नियत मानकर रखा जाता है। और ओम का नियम होता है जो एसी और डीसी दोनों पर लागू होता है। ओम का नियम एसी और डीसी दोनों पर लागू होता है। और देखा जाए तो ओम का नियम चालक और अचालक और अर्धचालक इन तीनों के अंदर से केवल ओम का नियम चालक पे लगता है। ओम का नियम होता है जो अर्धचालक, अर्धचालक व अचालक, अचालक इन दोनों पे ओम का नियम नहीं लगता। अब इन दोनों पे ओम का नियम नहीं लगता तो ओम का नियम केवल चालक पर लागू होता है। केवल ओम का नियम चालक पर लागू होता है। ओम का नियम तापमान व भौतिक स्थिति के अंदर, ओम का नियम ओम के नियम के अनुसार तापमान व भौतिक स्थिति होनी चाहिए। ओम का नियम सरल परिपथों में प्रयोग किया जाता है। ओम का नियम होता है जो केवल सरल परिपथों में यूज किया जाता है। ओम के नियम के अनुसार, ओम के नियम से अनुसार सॉरी ओम के नियम से हम V comma R comma I. हम ओम के नियम से केवल इस एक फॉर्मूले से हम ये तीन चीज़ें ज्ञात कर सकते हैं। अगर किसी क्वेश्चन के अंदर हमको प्रतिरोध दे दे, धारा दे दे, तो हम उसके अंदर वोल्टेज ज्ञात कर सकते हैं। अगर किसी क्वेश्चन में हमको वोल्टेज दे दे, धारा दे दे, तो उस परिपथ के हम प्रतिरोध ज्ञात कर सकते हैं। ओम के नियम से बहुत सी चीज़ें हम ज्ञात कर सकते हैं और ओम के नियम से जो भी रिलेटेड अब क्वेश्चन बनेंगे वो हम आपको अगली वीडियो में देंगे। ओम के रिलेटेड से कुछ क्वेश्चन हैं, ओम के रिलेटेड से कुछ और जानकारी होगी, वो हम आपको अगली वीडियो में देंगे। Thank you friends.